राधे राधे एवरीवन, जय माता दी। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि नवरात्रि में हम माता रानी को भोग कैसे समर्पित करते हैं। देखिए, नवरात्रि की पूजा हिंदू धर्म में बहुत विशेष पूजा होती है और जब भी हम कोई विशेष पूजा करते हैं तो अग्नि में भोग समर्पित करते हैं, यानी छोटा सा हवन करते हैं। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि नवरात्रि के पूरे नौ दिन सुबह के समय हमें माता रानी को भोग कैसे समर्पित करना है। देखिए, नवरात्रि में जब आप पूजा करेंगे तो सुबह के समय माता रानी को तिलक करके फूल वगैरह समर्पित करने के बाद हम एक गाय के गोबर से बना हुआ उपला ले लेंगे। छोटा सा उपला हमें लेना है। ये उपला आपको पूजा का सामान जहाँ मिलता है वहां पे आसानी से मिल जाएगा। इसको रखने के लिए मिट्टी का कोई ढक्कन या मिट्टी का कोई भी बर्तन आप ले सकते हैं। एक ही बर्तन आपको पूरे नौ दिन तक बहुत रहेगा। तो मैंने ढक्कन ले लिया है। ढक्कन में मैंने इस उपले को जला के रख लिया है। गैस पर आप उपला जला लें, उसके बाद ढक्कन में रख लें। इसी ढक्कन में पूरे नौ दिन तक मैं छोटा सा हवन करूंगी। तो यहाँ पर देखिए, उपले को जला के हमने रख लिया है। चौकी पर ही हम रख लेंगे या आप चौकी के सामने रख सकते हैं। अब हम माता रानी को भोग समर्पित करेंगे तो सबसे पहले हम थोड़ा सा घी इसके ऊपर डालेंगे ताकि अग्नि अच्छे से प्रज्वलित हो जाए। उसके बाद हमें लौंग का जोड़ा चढ़ाना होता है। नवरात्रि पूजा में लौंग का जोड़ा चढ़ाना बहुत जरूरी होता है। जब आप नवरात्रि का सामान लाएंगे तभी लौंग ज्यादा ले आए। दो लौंग एक बार में चढ़ानी होती है और दो जोड़े चढ़ाते हैं। यानी देखिए, दो लौंग हमने ले ली है। लौंग हमें फूल के साथ लेनी है, पूरी लौंग होनी चाहिए, जो इसके ऊपर का फूल है वो भी होना चाहिए। दो लौंग घी में डिप करके हम एक बार चढ़ा देंगे और दो एक बार चढ़ा देंगे। हमारे यहाँ पर दो जोड़े चढ़ाए जाते हैं, किसी किसी के यहाँ पर एक जोड़ा भी चढ़ाया जाता है। तो लौंग का जोड़ा हम चढ़ा देंगे। साथ में जो भी आपने पताशे या मिश्री भोग में चढ़ाए हैं वो भी आप अग्नि में समर्पित करें। जो भी ड्राई फ्रूट आपने चढ़ाए हैं वो भी आप अग्नि में जरूर समर्पित करें। तो जो भोग हम चढ़ाएंगे ना वो अग्नि में समर्पित कर देंगे ताकि माता रानी को भोग मिल जाए, मतलब माता रानी भोग ग्रहण कर ले। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि अगर आपने पान चढ़ाया है तो पान को भी आप अग्नि में ही समर्पित कर दें। पान ऑप्शनल है, आपने अगर चढ़ाया है तो आप पान को समर्पित कर दीजिए। अगर आपने पान नहीं चढ़ाया है तो कोई बात नहीं, बगैर पान के भी आप पूजा कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने पान चढ़ाया है तो पान को इस तरह से फोल्ड करके एक बीड़ा सा बना के पान का और मैं अग्नि में ही समर्पित कर दूंगी। और हाँ, अगर आपके पास उपला नहीं है तो आप कपूर जला सकते हैं, लेकिन भोग हमें अग्नि में ही समर्पित करना है। अब देखिए, भोग समर्पित कर दिया है। उसके बाद अपने हाथ में, सीधे हाथ में थोड़ा सा जल लेंगे और जो हमने हवन किया है, जो भोग समर्पित किया है, उस अग्नि के चारों तरफ हम दो बार इस जल को वार देंगे। फिर हाथ जोड़कर माता रानी से भोग ग्रहण करने के लिए निवेदन करेंगे। तो नवरात्रि में माता रानी को इसी तरह से भोग समर्पित किया जाता है। और अगर आपके पास उपला नहीं है तो आप कपूर जलाकर माता रानी को भोग समर्पित कर सकते हैं, यानी भोग हमें अग्नि में ही समर्पित करना है। और नवरात्रि में पूरे नौ दिन तक सुबह के समय हम अग्नि में भोग समर्पित करते हैं। शाम के समय तो आप चौकी पर ऐसे ही भोग चढ़ा देते हैं जैसे प्रसाद चढ़ाते हैं, लेकिन सुबह के समय अग्नि में भोग समर्पित करना जरूरी होता है। और आप चाहें तो आप दोनों समय माता रानी को अग्नि में भोग समर्पित कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस नवरात्रि आप भी ये छोटा सा हवन करके माता रानी को प्रसन्न करें ताकि आपकी मनोकामनाएं माता रानी अति शीघ्र पूर्ण करें।
और आपकी नवरात्रि पूजा कैसे चल रही है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और माता रानी को भोग समर्पित करने की ये छोटी सी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, अगर वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। और हम महिलाएं घर में तीज त्योहार कैसे करते हैं ये देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। माँ भगवती आपकी सभी इच्छाएं पूर्ण करें, इसी कामना के साथ फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में। तब तक के लिए जय माता दी, राधे राधे।